नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज बयालीस वर्ष की महिला के पाम का आंसर करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, मेरी जितनी ज़िंदगी बची है मैं उस ज़िंदगी को ईश्वर की सेवा में लगाना चाहती हूँ। और इनका सोच है कि अगर मैं स्वस्थ रहूँगी तो मैं उनका बहुत सेवा करूँगी, क्या मैं स्वस्थ रहूँगी, क्या मैं उनका सेवा कर पाऊँगी? तो देखिए आपका ये बहुत उच्च विचार है, मैं काफ़ी सराहना करता हूँ आपके इस विचार का। और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर आप ये सोच रख रहे हैं तो ये एक इंसानियत से परे है, ये बहुत ही अच्छा सोच है। और दूसरी चीज़, आप इस सोच में कामयाब बने और आप ज़रूर बनोगी, इसके योग आपके हथेली पर अवश्य है। एक एक करके चर्चा करूंगा और चीज़ों को समझाऊंगा। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, इनकी हथेली पर ना स्ट्रांग प्रगति के योग है। आप देखो क्लियर कट, थोड़ा मैं इनका क्लोजअप पिक आपको दिखाता हूँ और थोड़ा और क्लियर करने का कोशिश करता हूँ। ये भी इनका क्लियर है, ये भी क्लियर है। ये देखिए क्लियर कट प्रोग्रेस लाइन है, बहुत बड़ी, दो दो अमाउंट में बनी हुई है। अगर उस एज का मैं निर्धारण करूं इनकी हथेली पर तो यहाँ पर से देखिए आपको कंप्लीटली फील होगा कि ये, ये तकरीबन आपकी एज आ रही है 45 इयर्स की। तो 45 इयर्स में बड़ी तरक्की होगी, बड़ी तरक्की। अब बोलो कि इनको तो ईश्वर की भक्ति में करना है, ये रहती भी है उन, उन्हीं के गुणगान में। पहले ये नौकरी भी करती थी, मुझे इनकी हथेली से कंफर्म दिखा था और मैंने इनको स्पष्ट रूप से कहा था पैंतीसवें साल के बाद इन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी ईश्वर की भक्ति में लगा दी। बहुत ही उच्च विचार है आपके। और दूसरा, ये जो प्रगति है ना, अब बोलो कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं आपके मन में, गुरुजी ये जो प्रगति के योग है ये तो इंसान को आगे बढ़ाते हैं, नो डाउट। अब इंसान को खुशी भी देते हैं, जहाँ इंसान को एनर्जी भी देते हैं ये योग। तो आपको जिस चीज़ में खुशी होगी उस चीज़ में आपको तरक्की होगी। जैसे आप ईश्वर की भक्ति करना चाहते हैं तो आपको देख के जो भी इस चीज़ की लालसा या मनसा रखते हैं वो भी आपको देख के आपके पीछे प्रेरित हो जाएंगे, तो आप वहाँ पे एक गुरु बन जाओगे, तो आपकी प्रगति होगी। आपको देख के लोग आगे बढ़ेंगे क्योंकि आप इस चीज़ में आगे बढ़ गई, समझिएगा। तो ये 45 में बड़ी प्रगति और कंटिन्यू बनी हुई है। तो इस केस में व्यक्ति जो भी कार्य कर रहा है, एक्स वाई जेड जो भी, चाहे वो जॉब कर रहा हो, व्यापार कर रहा होगा या पूजा पाठ, जो भी चीज़, उसमें वो आगे बढ़ेगा। ये तरक्की के योग है। जिस कंडीशन में अभी आप हैं उससे अच्छे कंडीशन में आगे चल के पहुंच जाइएगा, आप जो भी कार्य करो। ये होती है प्रगति। तो आप जो काम कर रहे हो उसी में तो आपको प्रगति होगी।
जैसे किसी को नौकरी पाना है तो वो कोई अभी लोअर पोस्ट पर है, तो अचानक से आप सुनेंगे तीन साल के बाद वो हायर पोस्ट पे चला गया, तो उसकी प्रगति हो गई। कोई इंसान कुछ और कार्य कर रहा है, व्यापार कर रहा है छोटा सा, अब वो कुछ समय के बाद आपने सुना कि वो उसका बड़ा सा हो गया, तो वो उसकी प्रगति है। तो ये जो प्रोग्रेस लाइन है, जो जीवन रेखा से निकलती हुई है, जो लाइन मैंने ड्रॉ किया, ये आपको प्रगति कराती है। डिपेंड करता है कि आप क्या कार्य कर रहे हैं, उस कार्य में आपको प्रगति होगी। चलिए, तो आपकी प्रगति निश्चित है। अब आपके थोड़े प्रश्न को मैंने सुना, उसका उत्तर करता हूँ। बृहस्पति आपको धार्मिक भावना दे रही है, और ये जो इन्होंने कहा मुझे, अब इसकी पुष्टि मैं कहाँ से करूँ? देखो, इसकी पुष्टि होती है आपकी फिंगर्स पे बनने वाली खड़ी लाइनों से। ये आपको बहुत ज़्यादा अच्छा, दिल से बहुत सच्चा बना रही है, तो आपके मुंह से झूठ नहीं बोला जाएगा कभी भी। तो ये इनको भक्ति करना है और ये कंफर्म है, इनकी हथेली क्लियर कट मुझे बता रही है। और ये काफ़ी अच्छे दिल के, इनके दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं है। स्ट्रांग इंडिकेशंस है कि आप बहुत अच्छी हैं और आपके मुख से निकला हुआ वर्ड भी अच्छा ही होगा। चलिए, ये चीज़ें मैंने दिखाई। दूसरी, आपकी बृहस्पति आपको धार्मिक क्षेत्र में इंटरेस्ट कराती है, तो बृहस्पति पर परोपकार के कुछ लाइंस ये भी इंटरेस्ट करा रही है। दूसरी अगर मैं दिखाऊं आपको तो यहाँ पर से बनने वाले स्ट्रॉन्ग स्क्वायर, ये भी कहीं ना कहीं बृहस्पति के बल को इंक्रीज करती है। उसके बाद गद्देदार अवस्था और स्ट्रांग माइंड रेखा, तो व्यक्ति को करना होता है जो इनके मन में रहता है। और उसके बाद चंद्रमा, चंद्र भी आपको कहीं ना कहीं धर्म के, धर्म कर्म के प्रति अग्रसर आकर्षित करती है। तो ये चीज़ें मुझे कंफर्म है यहाँ से कि आपको जो भी करना है, चाहे आपको भक्ति करना है या लोगों की सेवा करना है, आप उसमें आगे बढ़ोगी, इसकी गारंटी आपकी हथेली बता रही है। और दूसरी, आपकी जो ग्रहों में स्ट्रेंथ है, इस केस में आप झूठ नहीं बोल रहे, आपको करना है और ये आपके विचार बहुत उच्च के हैं, आप कंटिन्यू बने रहे इस चीज़ में। तो ये इनका कुछ यही मेन क्वेश्चन था। बाकी एक और क्वेश्चन था, स्वस्थ रह पाऊंगी, सेवा कर पाऊंगी। तो देखिए, स्वास्थ्य को लेके तो सोचिए ही मत, जो आपका सोच है ना, आपको तो ऐसे भी कोई बीमारी नहीं होगी, पहली चीज़। और दूसरा, आपकी ना तो आपकी जीवन रेखा कोई बीमारी बता रही है हमें, और ना ही आपके हथेली पर कुछ ऐसी अवस्था बनी है जिसके इसमें मैं बीमारी बोलूँ। और मैं तो पहले ही बोल दिया, आपको ऐसे भी कोई बीमारी नहीं होगी। फालतू का कोई भी कुछ बोल दे तो माइंड मत करना, नहीं होगी, मैं बोल रहा हूँ। उनकी ताकत से बढ़ के क्या ताकत, मैंने खुद अपने जीवन पे फील किया, बहुतों ने किया होगा जो इस वीडियो को देख रहे हैं। तो उनके ताकत से बढ़ के कुछ नहीं है, वो हम लोग को बनाए हैं, तो वो हम लोग के सोच से पड़े हैं। आप उनके भक्ति में तो फिर आप क्यों सोच रहे हैं हेल्थ को लेके, सोचिए ही मत, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत होगी भी नहीं। चलिए, तो इनका मेजर दो क्वेश्चंस था। अभी इनका मैं पाम का एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को क्लियर करूंगा। तो गद्देदार अवस्था है, राजयोग कारक अवस्था है, हथेली पे बनी हुई कन्फर्म गुलाबी पाम है, धन को अट्रैक्ट करती है, माँ लक्ष्मी की अच्छी कृपा रहती है आप पर।
दूसरा स्क्वायर पाम में मध्य मेज का सफलता, जो भी कार्य करें आप उसमें आपको सफलता मिलती है। अभी इनके थंब को मैं क्लियर करता हूँ। तो ये इनका स्ट्रांग व्यक्तित्व, जो जो ये इंसान चाहेंगे वही इंसान करेंगे। इच्छा शक्ति प्रबल है, तर्क शक्ति जबरदस्त और पर्सनैलिटी वाइज खतरनाक, स्ट्रांग बोल्ड पर्सनैलिटी, जो दिल में वही मुंह पर वही मन में। उसके बाद देखो तो इनकी हथेली पर ये डिजायर्स के लाइन, तो व्यक्ति को ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, इनका जीवन बस स्वस्थ जीवन बीत जाए, यही इनकी एक महत्वाकांक्षा रहती है। सम्मान की रक्षा कर पाएंगे। एक लाइन जो भी अपने जीवन पर है अपने दम पर है, कंफर्म स्ट्रांग व्यक्तित्व। अभी इनका फिर मैं फिंगर्स की तरफ चलूँगा, चीज़ों को क्लियर करूँगा। तो ये इनकी फिंगर की अवस्था है। समझदारी की लूप काफ़ी अच्छी है, डिसीजन मेकिंग में हल्की हल्की प्रारंभिक समय में प्रॉब्लम्स हुई होंगी। ये मूलतः 25 साल की आयु तक रहती है, उसके बाद से चीज़ें एकदम नॉर्मल हो जाती है। फिर देखिए खड़ी लाइन्स, तो व्यक्ति बहुत अच्छे दिल के, जैसा मैंने पहले भी बताया था, दिल में कोई किंतु परंतु नहीं, कोई छः पाँच नहीं, बहुत मस्त। धार्मिक आस्था रहेगी। बृहस्पति की हल्की टेंड कर रही है, फिंगर टिंड कर रही है आपके सैटर्न की तरफ। दूसरी ये छोटी ये बड़ी, तो व्यक्ति काफ़ी हिम्मती और मेहनत का फल इनको मिल जाएगा। कैलकुलेटिव पर्सनालिटी है आपकी, चूंकि यहाँ पर से उभार है तो मेहनत का फल मिल जाएगा, ये अभी मैंने पहले बोल दिया तो, लेकिन ये देख लो, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। तो ये कैलकुलेटिव पर्सनैलिटी है, ये जो भी करेंगे नियमित रूप से करेंगे, संयमित रूप से करेंगे, हर बरा के कोई भी कार्य ये लोग नहीं करते। और सैटर्न की फिंगर लंबी है, जबरदस्त मेहनती, no doubt. Budh finger first phalanx के ऊपर है, समझदारी भी अच्छी है, कम्युनिकेशन स्किल में भी कोई संदेह वाली बात नहीं है। व्यक्ति अपने बातों को दूसरे के समक्ष क्लियर रूप से रख पाता है, समझा पाता है और इनकी बातें आपको समझ में भी आएंगी। चलिए फिर इनके बृहस्पति, इनके बृहस्पति या मध्यम स्तरीय, प्रारंभिक समय में टेंशन आई होंगी जीवन पर, कुछ धोखे भी मिले होंगे पैंतीस साल की आयु तक, लेकिन उसके बाद जो धार्मिक आस्था थी ना परोपकार वाली, ये गजब की बनी थी। और बृहस्पति उभार लिए व्यवस्था में है तो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा दार्शनिक सोच का होता है। ये लोग के ईश्वर के प्रति एक अलग ही लेवल की आस्था रहती है। जनरल केस में भी आपको किसी की भी हथेली ऐसे दिखेगी ना जिसकी बृहस्पति अच्छी हो, फिंगर टिंड की हुई, तो उनके अंदर ईश्वर के लिए एक अलग ही प्रकार की सद्भावना रहेगी, भावना रहेगी, आपके अंदर एक अलग ही प्रकार की भक्ति रहेगी, क्योंकि आपको लाइफ में मिलना है। इसीलिए अब जो आपको बना है उसके प्रति आप भक्ति नहीं रख रहे हैं, ये तो आप वहीं पर से आप इंसानियत का गला घोट रहे हैं। तो वो तो चाहिए ही चाहिए, भक्ति तो चाहिए ही चाहिए, जहाँ भक्ति वहाँ शक्ति। ये देखिए इनकी हथेली पर ये बेहतरीन स्क्वायर बन रहे हैं, तो ये आपके अथॉरिटी पोस्ट का परिचय करा रही है। नौकरी वगैरह तो इनको हो ही गया होगा, नो डाउट। फिर आपको मैं दिखाऊँ तो बृहस्पति अच्छी कंडीशन में उच्च स्तरीय वैल्यू मान सम्मान मिलेगा। प्रारंभिक समय में काफ़ी कष्ट को आपने देखा है, अभी इनकी स्थितियां सामान्य है। मेहनती है काफ़ी ज़्यादा, मेहनत का फल भी मिल जाएगा, थोड़े वेट गेन भी आप कर सकते हैं, याद रखिएगा इस चीज़ को। दूसरी आपको मेहनत का फल मिल जाएगा हंड्रेड परसेंट।
और ये लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छी बनी हुई है। तो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा कैलकुलेटिव और आईक्यू लेवल बहुत शानदार, और बेसिक नॉलेज की कोई कमी नहीं, कोई भी कमी नहीं, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। फिर आप देखिए इनके हथेली पर ये जो आपकी एक लाइन है, तो घर से दूर का कुछ यात्रा मुझे दिख रहा है, या घर से दूर का कुछ वास, या जहां आपका नेटिव प्लेस है वहां से दूर का आपका निवास, ये चीज़ें मुझे कंफर्म कर रही हैं। बाकी इनकी देखो तो सूर्य लाइन, एक सूर्य लाइन है तो पैतृक या पिता की संपत्ति का अच्छा साथ, और इसी लाइन के साथ ना दो बेहतरीन इंडिकेशंस बने हुए हैं। एक तो प्रॉपर स्टार, ये कमाल का स्टार बना हुआ है, गजब का, और बाकी यहाँ पर से एक आपकी फ्लैग नुमा आकृति, ये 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 पोर्शन। तो इस केस में व्यक्ति को नेम फेम होता है, इनको नेम फेम चाहिए, ये नेम फेम के लिए ही जीते हैं और बहुत स्तर, बहुत स्तर तक इनको नेम फेम मिलता ही है। बाकी दो ब्रांचेस है, दिमाग की काफ़ी परिपूर्ण है, सूर्य प्रधान है तो व्यक्ति को नेम फेम चाहिए और नेम फेम ये कमा ही लेती है अपने जीवन पर। यहाँ पर से कुछ एक लाइन दिख रही है हमें, तो ये हल्की फुल्की डिस्ट्रैक्टिव इनको, इनके सोच को रखेगी, नॉर्मल नॉर्मल ये प्रारंभिक समय में थी, बाकी कोई बहुत स्ट्रेंथ नहीं है। बुद्ध पे खड़ी लाइन तो व्यक्ति के पास आइडियाज़ की कोई कमी नहीं रहती, आइडियाज़ की बहुत ज़्यादा इनमें सोचने की क्षमता भी रहती है कि, और दूसरी इनकी इंटेलिजेंस लेवल ऐसी है कि ये कभी भूखे नहीं मर सकती, ये कहीं भी पैसा कमा लेंगे, कहीं भी। बुद्ध अच्छा है तो व्यक्ति बुद्धि विवेक से कार्य करने वाला होता है, नो डाउट। मंगल, मंगल तो लाजवाब है, एनर्जी गजब की, स्वास्थ्य की प्रॉब्लम नहीं होगी, मैंने तो पहले बोल दिया, लॉजिकल है, धन संपत्ति मिलेगी, प्रॉपर्टी के भी योग है। अब आपको इंटरेस्ट होगा तो बनाइएगा, नहीं तो पैसा रख लीजिएगा, उसके योग तो बन रहे हैं बेहतरीन। मंगल अच्छा है, लॉजिकल है, एनर्जी अच्छी रहेगी, हीमोग्लोबिन अच्छी रहेगी, स्वास्थ्य अच्छी रहेगी, बहुत बेहतरीन मंगल, बहुत बेहतरीन। अब देखो इनकी चंद्रमा स्ट्रांग व्यक्तित्व है और ये लोग काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा ये लोग ईश्वर के प्रति लीन रहते हैं। एक चीज़ मैंने आपको नहीं बताई, मैं बताता हूँ। चंद्रमा प्रधान व्यक्ति को हमेशा आप देखोगे कि उनको ईश्वर और दान दक्षिणा में काफ़ी इंटरेस्ट होगा, ईश्वर की भक्ति करने में, दान दक्षिणा करने में, पानी से जुड़ा हुआ चीज़ में इंटरेस्ट, विदेश भ्रमण में इंटरेस्ट या यात्राओं में इंटरेस्ट, वो यात्राएं तीर्थ भी हो सकती हैं, तो वो आपके बृहस्पति डिनोट करती है, तो बृहस्पति इनकी प्रॉपरली अच्छी है। और दूसरी इनकी चंद्रमा, ये भी काफ़ी अच्छी है। तो दिल में एकदम पानी की तरह साफ कि एक सिक्का फेंक दो ना तो क्लियर पता चल जाएगा कि यहाँ यहाँ जा रहा है और यहाँ आके रुक गया, इतनी साफ सुथरा इनकी दिल होती है। कोई, कोई किसी के प्रति कोई लोभ नहीं, कोई द्वेष नहीं, कुछ नहीं, बहुत स्ट्रांग। और दूसरी इनकी यात्रा की योग बन रहे हैं काफ़ी अच्छे, ये सपोर्ट करने वाली लाइन है जो चंद्र पर मैंने ड्रॉ किया, ये सारे सपोर्ट करने वाली लाइन है। बाकी चंद्रमा आपकी अच्छी है तो ये इनका सक्सेस तो तय ही था। दूसरा इनको व्यक्तित्व तो शानदार है ही, पर्सनैलिटी भी अच्छी है और इनको धन लाभ भी जीवन पर मिल ही जाता है, पैसे के रिगार्डिंग में दिक्कत नहीं होती। फिर मैं देखूँ तो केतु पर बनने वाली ये कुछ लाइंस, तो ये बेसिकली आपकी यात्रा को दर्शा रही है, एकदम कंफर्म यात्राएं हंड्रेड परसेंट। तो यात्राएं आपकी तीर्थ यात्राएं होंगी, बड़े दूर दूर की तीर्थ यात्राएं हो सकती हैं और इस केस में आपको विदेश भ्रमण भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। नेम फेम भी आपको मिलेगा चूंकि चंद्र को सपोर्ट करने वाली लाइन्स है।
बाकी इनके देखो तो एक फिश, तो केतु पर्वत पर फिश आपके आकस्मिक धन लाभ, आपकी इच्छा की पूर्ति हेतु और कहीं ना कहीं आपको स्ट्रांग बनाने हेतु फाइनेंशियली काफ़ी काफ़ी महत्वपूर्ण होता है हथेली पर। फिर मैं देखा शुक्र स्ट्रांग व्यक्तित्व, तो पति से अच्छा सपोर्ट, इनके पति इनके लिए ईश्वर का रूप होते हैं और ये उनको मानती भी है। शुक्र जबरदस्त, बिना किसी डिस्ट्रैक्ट बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के, तो ऐसे इंसान को हर एक तरह का लग्जरी का सुख मिलता है, जीवन मस्ती में जाता है और हस्बैंड का काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिलता है, काफ़ी केयरिंग, काफ़ी आप काफ़ी आपके लिए डेडिकेटिंग और आपके सम्मान की रक्षा करने के लिए आपके हस्बैंड भी काफ़ी तैयार होते हैं। सामाजिकता आप में बहुत ज़्यादा है, वैवाहिक जीवन का सुख आप में मिलेगा। शुक्र प्रधान तो लाइफ टाइम सोचने की आवश्यकता नहीं है। पर्सनैलिटी वाइज आप काफ़ी अच्छी हैं, बहुत स्ट्रांग, बहुत बढ़िया शुक्र। कुछ लाइन है तो प्रारंभिक समय में टेंशन आया होगा घरेलू मामले में, बट वो प्रारंभिक समय की बात थी। बाकी लग्जरी के प्रॉपर लाइंस आपके हथेली पे बने हुए हैं। मंगल रेखा जबरदस्त है, तो इंसान की स्वास्थ्य की तो दिक्कत होती ही नहीं है। मंगल बेहतरीन, पराक्रमी लाजवाब, पराक्रम में किसी प्रकार की कमी नहीं है। ऐसे इंसान बहुत जबरदस्त पराक्रमी होते हैं, बहुत जबरदस्त। उसके बाद देखो तो जीवन रेखा, स्ट्रांग जीवन रेखा के साथ मंगल रेखा भी बनी हुई है, तो व्यक्ति की आयु 75 ईयर प्लस है, दीर्घायु है आप, कंफर्म एंड 100%। फिर मैं देखो तो एक चौबीसवें वर्ष में आपकी तरक्की मुझे दिख रही थी कंटिन्यू। फिर अभी आप देखो तो एक 45 में एक बड़ी तरक्की है, फिर एक तकरीबन आपकी 52 में बड़ी तरक्की है, और यहाँ पर देखो आप 75 में बड़ी तरक्की है, फिर बाकी यात्राएं के योग बने हुए हैं। तो यात्राएं होंगी और जीवन स्मूथली निकलेगा। तरक्की के विषय में बता रहा हूँ कि आपकी तरक्की के जो भी कार्य आप कर रही हैं। और माइंड रेखा इनकी काफ़ी अच्छी है, यहाँ से ये माइंड रेखा बनी है। इंडिपेंडेंसी बहुत जल्दी आ गई जीवन के, बहुत जल्दी। और माइंड रेखा काफ़ी स्ट्रांग है, हार्ट लाइन भी काफ़ी अच्छी है। एक टेंशन आपके जीवन पर दिख रहा है हमें, आपके बाईसवें वर्ष से लेकर छब्बीसवें वर्ष के बीच में कोई टेंशन हुआ होगा, कोई कुछ ने आपको हर्ट कर दिया होगा किसी वजह से, बाकी स्थितियां सामान्य है। विष्णु योग है तो ईश्वर का आस्था, परिवार से प्यार करने वाली। और दूसरी आपकी फेट लाइन भी काफ़ी अच्छी चली है जीवन के लास्ट तक। ये फेट लाइन इनकी यहाँ से बेसिकली चली है, बट इतना कोई स्ट्रांग था नहीं। छब्बीसवें वर्ष से इनकी फेट लाइन एक्टिवेट थी और ये फिर कंटिन्यू बेसिस पे आपके जीवन के लास्ट पीरियड तक मुझे चलती हुई नजर आ रही है। तो बाकी के रिगार्डिंग सोचने की आवश्यकता नहीं है। मल्टीपल प्रॉपर्टी के लिए अच्छे योग डेवलप कर रहे हैं तो आपको मल्टीपल प्रॉपर्टी का साथ मिलेगा, यहाँ से भी फील कर लो आप। तो ये चीज़ें एकदम क्लियर है। ये मल्टीपल प्रॉपर्टी छत्तीस वर्ष के बाद है, बाद की योग है, आपको बनाना है तो बना लीजिएगा, नहीं तो पैसे रख लीजिएगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी माइंड रेखा काफ़ी क्लियर है, दिमाग की काफ़ी तंदुरुस्त, नो डाउट। फिर देखिए इनके तले पर एक बुद्ध रेखा, तो थोड़ी बिजनेस प्रोस्पेक्टस के योग को दर्शा रही लेकिन प्रॉपरली नहीं है, तो ये बढ़ेगी तो बेनिफिट कराएगी, अभी तो आपकी ये प्रॉपरली नहीं है। तो ये था इनके तले का पूर्णता विश्लेषण इनके क्वेश्चंस के जवाब के साथ। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हैं या हस्तरेखा दिखाना चाहते हो तो हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।